मुझका खाएगी, आइसक्रीम खाएगी, ब्रेड रोल भी तुझे पसंद है, लेकिन पढ़ाई करने का वक्ता है होमवर करने का वक्ता है, बस, वो खार आ जाता है अरे आमी की बोका, रोज सुबे उठके डेली तेरे लिए नाश्ता पकाऊं, टिफिन रेडी करूं, तुझे रेडी करूं तुझे समझ में भी आ रहा है, मैं क्या बोल रही हूँ, या मैं यूही अपना गला खराब कर रही हूँ करूं, अर्वे-पल. मैं युझे स norm देख तिम्ली, मैंने आखरी बार भी तुझे लास्ट वानिंग दे थी, आज भी बोल रही है, पढ़ाई तो तुझे करनी पड़ेगी, कोई बहानेबाजी नहीं चलेगी, समझ में आई? एक अवाल, हो क्या है, एक तिम्ली, नमबर नोट का, तबल्यू बी, थ्री एट, वी टू जीरो एट सिक्स, हाँ, एक मिनिए, एक शुन्ने शुन्ने, ये सिर्फ एक नमबर नहीं है, बलकि आपके और हमारे हाथों में दिया गया एक ऐसा हधियार है, जिसकी साहिता से हम सब मिलकर जुर्म के खिलाफ लड़ते हुए, ना सिर्फ अपनी सुरक्षा कर सकते हैं, बलकि दूसरों की भी, ये एक अधिकार भी है और एक कर्तब भी है, कॉलकाता की रहने वाली एक साधारन सी महिला पारूल को जब लगा के कोई मुसीबत में है, तो उसने एक शुन्ने शुन्ने पर फोन करके पुलिस को ये जानकारी दी, लेकिन समस्या ये थी, कि पुलिस को सिर्फ इतना पता था, कि एक कार की ड कौन लोग थे जिन्होंने उसे कार की डिक्की में बंद किया था, और क्यों, क्या ये कोई साधारन अपरण का मामला था, या व्यक्तिगत रंगजिश का नतीजा था, या पिर लहू से जुर्म की एक ऐसी हैरत अंगेज कहानी लिखी जा रही थी, जिसका हर हिस्सा ना केब बल चौका देने वाला था, बलकि जान लोगा दूँ, ख़बर मिलते ही, पुलिस ने फॉरण कारवाई शुरू कर दी, और पारूल के बताय हुए रजिस्ट्रेशन नंबर के सहारे, वो बहुत जल्द कार के मालिक के घर जा पांची, जी, साब इंस्पेक्टर, उतपलदार, चानतो नुपल, आप ही है क्या है? जी, वाइट कलर का कार, डवलू बी, थ्री एइट वी, जिरो टू, एट सिक, आप ही का कार है, पुई, बच जाओ, जी, ये कार मेरे नाम पर है, पर मेरी बेटी सुवर्ना इस्तेमाल करती है, अपके बेटी अपकार है, सुवर्ना, एधी केशो, तुम्हेली कार वेज बीज़ है, वो तो छीन के ले गए गए, छीन के ले गए, कौन है, नहीं मालूँ, आज सुबे जब मे, शांतिनी कतन से कोलकाता की तरफ आ रहे थी, तब अचानक से गारी मेरे पीछे से आई, और मुझे ओवर्टेक कर लिया, और उसमें से कुछ बुन्डे बहान निकले, मैंने अपनी गारी रिवर्स ले लिए, पकड़, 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 जल्दी कर, जल्दी कर, जल्दी कर, जल्दी कर, जज नहीं हो लाए हमारी, अबे, ठर्ट, और मे अंधा धुंद गाडी चलाते हुए जंगल में घुच गई, तब ही अचानक मेरे गारी का तई इसको भी पंचर होना था, अज़ दीदी, दीदी मुझे बचा लीजिये, दीदी, मुझे बचा लो, उन्हों ने मेरे पती को मार दिया है, अब मुझे भी मारना चाहते है, पर तुम भो कॉशन? मेरीशमा, वो लोग मुझे जबर्दस्ते उठागर नाय है, आप जो वो होटल में खाने के लिए रुकी थी ना, तब मैं चुपके से आपके गारी में बैठ गई, मुझे भत्रालो दीदी, इसका मतलब ये लोग तुम्हारी हुआ जैसे मेरे पीचर बढ़ात है, अचा तु तुम बार रहमों तुम उसका ओंँ हुआ है? शेट उसके नेटव कर आप अचह, अचह सुन्हे काम करो, तुम तुमं ताय ये जैसे हुआ है अमेरेहले है? अचा है 돼? कि इम एक उrain को खाया है? इपके पॉ सबतक है... मुलक क Usually मिहोंढो मुलक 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 त उचस बाсол मुलक जो कि अजय काड़ी दिखाते हैं लुष्टार, चाहिए भी आूरा थे था नहीं है नहीं बेंदे इस काड़े के लप्तिका आए, मिली तो खाहाँ जाके चिफ गयी है क्ली हम दोलो ये काड़ी लेकर दिखलते हैं अभी को ही मरना दे चल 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 दिखल दिखल तुम सब एक केक नाला हो तो एक सोल लगता है ये बाटरी का बैटरी ठारा है हाथ पाथ इसे गारेग जाके ये बैटरी चेंज सब्सक्राइब चेंज करते जल्दी अपना देम हाथ उसके बाद काफी देर तक मैं हुईंची के बैठी रही है फिर शॉरग से आके बस पकड़के तब कुल कंधा पहुंची उस गारी का नमबर ही हागे है नहीं नमबर कुछ याद नहीं है लेकिन ग्री कळलर का एस्यूवी था इतना पका है उनमेंसे किसी का नाम लेके पुकारा था नहीं, मुझे कुछ याद नहिए आरहे लेकिन जो मेन आदमी था उसकेललमबे बाल थे और उसने कैप पहना हुआ था मुझे और, कुछ याद नहीं आ हुए उसके बाद से बिल्कुल दरी हुई हूईством हैलो, एलो, S.A.P. इंद्रोजीत here. ग्रें कलर के SUV का नंबर बता नहीं चला, मगर उसका स्टार्टिन प्रोब्लेम हो रहा था. आसपास के कोई गैरेज में वो बैटरी चेंज करने वाले थे. ओके, वबार्दाथ कहा हुई? बोलपूर के चोहट गाउ के पास. ओके, कुछ और डीटेल मिले, तो मुझे तुरंट इनफॉर्ब करना. माँ वो अच्छा आदमी है, नाम है उनका वहाँ पे. और तु इतने दोड एकले कैसे रहेगी बटी? मा, अब बाबा नहीं रहे, तो किसी ना किसी को तो टाका पोईशा कमाना ही पड़ेगा, ना? और फिर मैं अगर वहाँ जाओंगी, तो इन दोड़ों का करहाई लिखाई, और बाकी सब खर्चा भी हो जाएगा. और फिर बाद में आप लोग भी वहाँ आजाना. इतनी कम उमर में रेश्मा पैसा कमाने के लिए कहां जाने की बात कर रही थी, और जो लड़की अपने भाई बहन के भवशे को सजोने के लिए घर से निकली थी, वो उस कार की डिक्की में कैसे पहुँच गई? इन सभी सवालों का कोई जवाब नहीं था. कॉलकाता पुलिस के पास सिर्फ एक सुराग था और वो था कार का रेजिस्ट्रेशन नंबर. जैसे जैसे वक्त बीटता जा रहा था, वैसे वैसे ये केस और पेचीडा होता जा रहा था. इस पेंट को गारी से गिरा देती हूँ. कोई ना कोई तो जरूर देखेगा. लु embaixo जरूर जो करता उता रहा थीजान आईकाषी. अलुझा. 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 जरुग होता प्थान कोई ख escaping ए तोग मं डिकी में किया है? क्या है? किसको किस नहीं है सर्ण कुछ भी नहीं ही इतनसा कव्लार्डब ट्रेस ना गिर रहा है? उनतर कर देख, पर रस्ता कराख देतने तुने, ठाज्रु़ ले, तुने सर्च यहां... मैं आपको उता हुषर अपनी अपनी अपने दो राय दोगेला अब पुर्ची हाँ हाँ अजो हाँ अजर बुल्ड हाँ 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 स्मार्ट मिचेश जो चाप से नहां पे लेटी रहा जादा चालाखी करने की पोश्षिश की ना तो तेरी ये तुरो आके नहीं निकाल लोगा को के से हलो कंट्रोलो मिया हलो एक मारूती गाड़ी है वाइट रंकी प्राइवेट नमबर है अजर नमबर इस डबलूबी 3-8-2-0-8-6 इसको रॉको अगर कहीं भी दिखे तो इसका बैक लाइट फूटा हुआ है पॉसिबिल्टी ओ किन्नापिक केस अजर नमबर इस डबलूबी 3-8-2-0-8-6 बढ़ी 4-2-0-8-6 यूई डिकल इसका बिकेकल ऑल बलांग कर दो पर जाए जिए प्रख्वान पीजर तो पुलिस को अर जाए अरे इसे नहीं आज्टा तो हम दोनों माले जाते अब एब एब इसके वाखिड कर दो खाबर आए ताव कहा गया वाक्तिटीक सारा कुल कतरक पुलिस तून रहे हुए अरो बिरूख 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 पॉलिस ने एक पल की भी देरी ना करते हुए चोहटा गाउं के आसपास उन गुंडों की एस्यूवी की तहकीकाट शुरू करती थी उसका नमबर नोट क्या है? हाँ उसका नमबर है WP20U0955 लोगाई ग्रेय कलर की SCV का रेजिट्रेशन पॉल्स है, ऐसी गाड़ी का RTO में कोई भी रेजिट्रेशन नहीं है. हलो? मेरा नाम मानिकदास है सर, मैं गॉल्फ क्लाब रोड से पोल रहा हूं, यहां पे एक बाइक लाबारीस पारा हुआ है, और एक पूलिस का वाकी-टोकी परा हुआ है, तुटा-फुटा. क्या नबर है, बाइक की? WB-01-A-G-98-15 सर, मैंने देखा था, बोलो, एक शाधा कार में था, और गारी का पीचिका जो लाइद है ना, फुटा हुआ था, और उसी में से ना, ये कलार जी रखा हुआ है. आइ तिंक कांस्टेबल ने इंफॉमेशन मिलने के बाद कार को रखा हुआ हुआ है, और ये भी हो सकता है कि वो खुद किसी प्रॉब्लम में हो. सर, ये पेंट तीचे से आ रहे हैं, इस समत लग, वो लोग बीटी डोट से आ रहे हैं और अभी साथ सुलतार के तरफ जाते हुए, सॉलिगंज के तरफ मूर जाते हैं. चलो, अम लोगों को उस तरफ चल के देखना चाहिए. हाँच. लेट्स मूग. ACP, इंदर जी, कम अनलाइन. सर, ACP का रेस्ट्रेशन नंबर मिल गया है. नंबर नोट करो. नंबर इस WB-02-30-955 ये बिंदी लगा के तुम कितने सुंदल लग रहे हुँआ है। पता है तुम्हें, अब एक किस तो दिना ही पड़ेगा। अब एक किस मैंने दिया है तो तुम भी एक किस दो नहीं लेट हो रहा है चलो। तो क्या हुआ। तुम नहीं दोगी तो और जाला लेट होगा। कप्रा पहने जाओ। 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 क्यों कर रहे हो जा कि अपना आग में तो पूछ जा तो से ब्या क्यातर तुझे ब्या क्यातर ना हम दोबारा भागने की कोशिश के ला हुआ जो बहुत हुआ मैं हूँ ना समालोंगी देखते हुमें तुमी के जो कोड़ो इसको इसको समालते रख छोड़ने हैं हम लोगे जरूरी काम दिप्टा के आते हैं हुम छोड़ा नहीं इसको चल करना चल इस गाड़ी को ठीकाना लगाना हुआ गुलबुल कोई नया अदमी तो नहीं था उससे अच्छी तरह से पता है तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए बहुत गलत किया उसने लेकिन दीदी ऐसी गलती की सदा मौत होती है क्या क्यों मार डाला उनको है ठीक हो इसे तुई मार डाला उसको हाँ पुलबुल को मार डाला और मुझे नपर टेस्टी ले आए और रास्ते में एक पुलिस बाले का भी जान्ने दिया आप् hadee डो aadmi्या हमारा दुकान के सामने गारी ठोड चलाा जिया सै किज लिए माना में फोन किया सर अछिधर ब्लाडी ब्लाट अचा यह बता है वो लोग यहां गारी पारकर के गय कैसे सर उनो पर्फ जारी थे किस तरव तरव टरव थे तरव को इसे ही आए से और अचीज एग के चले के इसका मतला वही है यह वो लोग बादर के आसपास करीब पे तीन-चार किलोमेटर का अंदर है इसका मतलब कॉबोर्ड डांगा के आसपास कोई ऐसे जगह है जहां वो लोग छिप सकते हैं इतना बरा एरिया है हमारे बास ना लेगी का कोई बाटोर ना कीड नवर का था स्वूट यह भी नहीं पता जे लेटी को लेको लग्टिया करें इनी क्लू के सहारे हम लोगों को आगे पढ़ना होगा अजय का तो पी बोलो तुमने के बुल्बुलदा को मार डाला हां मार दिया क्यूंकि उसने गटारी क्या था जोगादा से धोका ट्या दास ले और वो पुलीस वाला उसको क्यों मार डाला अगर उसे नहीं मारता तो पुलीस और गवर्मेंट तो उन्हों मिलके मुझे पांसी लड़का देती अगर उनसे मैं बजबी जाता तो जोगादा जोगादा मुझे नहीं छोड़ता तो नरवादेता मेरा क्या होगा सचाहे तुम ते तुम्हें पुलीस वाले को मारा है ना गोलो कुम्हेट छोड़ेoda नहीं नहीं कहीं जाकी छुपो के तुम्हें डूड निकालेंगें पर इसके बास क्या इसको आट मैं पेडा करूगी तो मैं क्या करूँ अब भैए जा करूं इसको छोड़ दो यहां पर और निकलता है यहां से दिल्ली बंबर कहीं भी चले जाएंगा पागल होगी है उसको रही के छोड़े हैं वो पुलीस को सब उगल देगी उसके बाद पुल्यों का क्या होगा सोचा है वो सब मुझे नहीं पता वजितना जाती होगा इस आपनी पतनी के बेहोश होने के बावजूद भी बंका जिसका फोन ठाने पर मचबूर हो गया था जिसका नाम मॉबायल पर पर पड़ते ही वो बुरी तरह से खबरा गया था खौन था वो जोगादा हाँ जोगादा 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 नो इसका टिकाने लगा दिये लए लडकी को यहाँ पर कॉंड़ों को लोग यहाँ जोगादा क्या करूँ को जा में निया रहा जागगा टया या कारूए भा टेख झा करूँ जा दू कि जागगा जागदा य९थ क्या रहा यह जागदा सकी जागदा वह में वो मेरे बीवी है जगदा उसके जाल मैं उसके कष़ा कर दूग अगर हुई इस हाल में पॉलिस के हदला की न तू अपने बच्चे के लिए सब बग देगी इन बात यहां से सूँ अगर तू जिन्दा रहेगा न तो दूसरे बीबी पी आ जाएंगे और बच्चे भी पेदा हो जाएंगे अरे अगर तू फ़स गया न मैं तुम तोनों को मरवा दुमगा समझा समझा मेरी बात दूसरी तरफ पुलिस उनके ठेकाने तक पॉंचने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही थी बिना किसी सुराग के अपराधियों तक पहुचने के लिए पुलिस ने उस एरिया में पूछता चुरू करती उसके पास लंबा साथ मतलब बड़ा गाड़ी है और उसके अंदर एक आदमी है जिसे बाल लंबा लंबा है देखा इसको और उनके पास एक वाइट मारूती भी थी हाँ साब ठाकुर बाड़ी में रहने बाले कुछ लोग एक बड़ा साथ गारी में घूलता है और कुछ बड़ा इसको बड़ा इसको बड़ा आते है लेकिन ज्यादा बात ने करते है कुछ भुलजर किसल के लोग कमानू होता है हुआ हुआ है पूरे घर की अचे से तालाजिलो ओप सर्थ ये ये पर्स दिला है सर्थ ये चार दिन पहले का है मतलब बो लोग उस लड़की को किसी जगह से उठा के लेके आये थी शर्थ ये ये अख कि अप्राइब आप। जो रहां जो वाल भी दिखा लगारी था इसका मालिक लो वो यह साइना अमेरिका वही पर चला गिया सर्श भर का ही थाल से बनता इसलिए गुंदलग जबड़ दिख गुज गया उपने यह पर हां पर वही गारी में तो वह पाता जाता था और कॉन को अना था यह पर आप ए उस गारी को आखिर पर कब दिखा आपने तो पहले दो आदमे आके फिन चरा गया तो जो लड़की का माडर हुआ ना पोई लड़की नामे सब्साइब लड़की तो नहीं देखा तो नहीं देखा सुवर्णा ने इंस्पेक्टर को बताया था कि रेश्मा की उम्र पुलिस को ठाकुरबाडी में मिली थी वो एक 26 से 27 साल की प्रेगनेंट औरत की लाश थी ठाकुरबाडी में रेश्मा और गुंडों की गहर मौजूदगी इस बात को भी साफ जाहर कर रही थी कि रेश्मा को यहां से ले जाया गया है और संभव है कि वो अब भी जिन्दा पड़ोसियों से पूचताच से इतना साफ हो गया था कि ठाकुरबाडी और प्रोस्टिटूशन का गहरा रिश्ता है लेकिन एसीपी इंद्रोजीत के अनुसार वेशावरिती से जुड़े लोग सरे आम दिन दहाडे पुलिस कॉंस्टेबल की हत्या करने का जोखिम नहीं है यह और चार दिन पहले हमारे दाटर बुकुर एडिया से कुलकाता गई थी जहां उसका संबंद किड्नैपिंग केस के साथ चोड़ा गया है पता करो यह कौन है यह तो शिल्पी है बंका की बीबी बंका बंका कौन है नूटोरियस है सर मडर केस में अंदर हुआ था पेर अब तक रेश्मा को लग रहा था कि उसके पती की मौत हो चुकी है लेकिन सच्चाई उसकी सोच से उलट थी बुलबुल जिन्दा था पर अब सवाल यह उठ रहा था कि इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद भी वह खामोश कुछ देख बुलबुल एक बुछूट बोलेगा ना तो बहुत फसेगा बंका उसके बीवी का और तेरा सारा फ लेकिन सब आप लोगी है सब उसके मुच्छे है एक लड़की का का लपारून हुआ है बोल क्या जानता है यह फोटो किसका है यह तो मेरी बीवी का फोटो है अभी माई के गही है हूँ टतत्रश बुली मुझा एक वर्लेटार अज़ंगा जानता बंका अपर उसके मारी ने पर्रेदा श्लाए गटाके का सब्सक्राइब यह थी था जाए यह था बंका दोस्ताना थेरा और उपर से तूज के वीवी की मतशलता अब्दोप भी करता था फिर उसने तेरे साथ ऐसा क्यों किया जब से हम दोनों ने वो जोगादा के लिए काम करना सुरू किया और अब से दोस्तिक खतम हो इसा जोगादा मतलब वो जो ऑस एरिया के नेता है था था रहता है उसा और यह यह बंग्लादेश में लड़कियों क जब से मैंने रेश्मा को देखा, मैंने बस ठान लिया कि उसको बंका के साथ नहीं भीजना है, फिन हम दो उन शादी कर लिए साथ, लिगन वंका को जब पता चला, उचा के उस चगादा को बोल दिया साथ, किसी लिए बुलहाय था हम दोने को, मिल लिए लिए देख बुलबुल, जो चीज बाहर बेशने के लिए है ना, वो चीज अगर तू अपना पास रखना चाहता है, तो उसको कीमात देना पड़ेगा, और तूने तो कोहीं लो डैमन्ड चुदाया है जोगादा, आप मुझे थोरा वाग दे दो, जोगादा, मैं उसका पूरा किमात आपको चुखा दूँगा उसकी हिसाब तू मेरे को देगे जोगादा! लेकिन बंका को हिसाब देने का जल्दी था, इसलिए मुझे टाइम नहीं दिया बंका का कोई नंबर है तरे पास? क्या साब हो तो हर हफता अपना मोबाइल नंबर साब चेंज कर देता है साब उसका नंबर मिला बहुत मुश्किला साब, बहुत मुश्किला इस केस का सरकारी गवा बनेगा अलो सर मैं दोटोबो को पुलिस्टेशन से इंस्पेक्टर सुझरो तो बोल रहा हूं इस केस में जरूरी इंफरमेशन हाथ लगिये, वो बताना था आप खुश सर मुझे आपकी एक मज़द चाहिए इस परमिशन लोट रहे, हो जाएगा रैट, सर अप्रिस्ट अब क्या बोले अब लूज पता है तरह यह मैं नहीं बोल रहा हूँ इसने ब्लेम किया है अब रूपर अरे बखवास अब बखवास आई यह सब अरे कोई एक पागल अब मेरे बारे में आपको कुछ बोले अब मेरे से पुछताक्स करने से ले आएगा अब उस से नमबर दाओ उसका नमबर दो मैं बच इसके लूगा सर मेरे से बड़े सीनियर ओफिसर्स के तो लंबी लिस्ट लग जाएगी किस किसका नमबर तो आपको आपको आपसे वित्ना कीजिए बता दीजिए बंका का कोई नमबर है के नहीं आपके पाद हरी भवास नाम तक बता नहीं मिल को अब नमब से पूछ रहे हैं थैंक यू वरी मफ सर लगता है आपसे दुबरा मुलाकात करना पूँआ है हलो, जवादा सुन, पोली सो लड़की के बारे में पुछने के लिए रखरपी आया थे उसको लगता है, वो बुल बुलना है, सब बगतिया ददा अब, अब मैं क्या करूँ उस लड़की को माटा है परना आज नहीं तो कल, और सबूत अगवा दोनों बन जाए दादा, उस लड़की के चलते मुझे बुछन उठाना पड़ादा कम से कम में बेचूँगा तो लाग दिर्वलाद तो कमा ही लोगा कमाने के चकर में अपना जान मत गवा वह लड़की को महीं खतम करके देश का बॉड़क्रस कर जा बॉड़क्रस करने के बद मदबुस्त मैं करेता हूँ जोगादा, जोगादा सर मुझे आपकी एक मदद चाहिए I need a permission हो जाएगा, अब तुम क्या है जोगादा सर उस लड़की का जान खत्रे में बंका किसी भी समय उसको मार सकता है बंका कपून ट्रेस कर आओ इमेजियटली इस बालोनी ट्रेस करना शुरू कर दिया है काड़ी सॉल्डे के आजबास बेकिन दूटराउं के तरफ जा रहा है मैं आपको काड़ी का नमट तूरंदी पैस्ता हूँ तो वरेन आउंट आँ सर्ड, हम आगे सर्ड, आपके सर्ड कि अज़ती आपके काड़ी पाल आपके सर्ड, अज़ती अज़ती आपके सर्ड, आपके अज़ती आई हो चुका था सुबह से लेकर अब तक फुलिस ने अपनी तफ्तीश से मामले को काफी सुलजा तो लिया था लेकिन बंका अब भी आजाद खुम रहा था और उसकी आजादी का मतलब था रेश्मा की बरबादी शाम धल चुकी थी कॉलकता शहर और रेश्मा की जिंदगी पर अब देखना है कि वो पुलिस वाला साला अगर फोन का ट्रेस करेगा भी वो उदर सॉल्टिक में जाके मरेगा मुझे पता था ऐसा ही होगा अब रादी अपने आपका बहुत चानाथ समझता है लेकिन वो ये बूल जाता है कि हमें उनकी हर चाल समझने की आदत होती है इस एरिया में वाइपास के आज पास यही एक जगा है जहां ये काम वो आसानी से कर सकता है सामने राजर हट बाइपास है और राद के समय वो बिलकुल सुंसान रहता है और उनके लिए यही आसान होगा कि उस लड़की को यही मारके सीधा एरपोर्ट पकड़ते हुए बॉर्डर के तरफ बॉंगा जाए और उसके लिए वो कोई भी पब्लिक ट्रांस्पोर्ट यूज़ कर सकता है अपने गाड़ी लेकर हम आगे नहीं जा सकते हैं रोड पर हर जगा पुलीस चेक कर रही होगी एक काम करते हैं राजाराट मोड के पास हम किसी बस पर चड़ जाते हैं जो दम दम जाती हो दम दम जाके लोकल फ्रेंट पकड़कर हम खुलकाता से दूर निकल जाएंगे अगे जाएंगे ये जगा जाओ से लीके आसकते हैं और वो जगा इस वक्त विलकुल सुंसा लेते हैंसा कौनसे जगर? एको विस्टा वने लिया कर दो एको विस्टा अम लोग विस्टा पहुंच रहे है और एक बैकप टिंदे जो करेंश बयुदा कर दो आवाँ कर दो कर दो जो प्लावी प्लाइं प्लावी कर दो प्लावी है मादाव अरुजा, रोक। महीरो महीरो, आप अपनेसी आपने से आपने कोड़ा परना, मैं अगर खोलूँगा ना, तो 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 इस कपड़े के साथ ना, तेरी चमड़ी भी खोल जूँगा तो नहीं नहीं को लिगी तो थीक है, फिर मैं खोलता हूँ नहीं, रूख आउप एकोविस्टा आगया, अभी लाइट बन करो और थोड़ा स्वीरे चलाओ सर, आगे गाड़ी देखिये, देखी खुला है, कोई नहीं इस करना अबर्स कुदा अबर्स कुदा ना, तो पकला गादें, पकला गादें, अबर्सक्तादीई तुरिया बरने का पाता हुआ का ना मर दो मर कौलकता और पश्चम बिंगौल पुलिस ने अपनी काबिले तारीफ कारवाई से ना सिर्फ रेश्मा की जान बचाई बलकि पुलिस के स्टैंडर्ड्स को भी एक नए मकाम तक पहुँचाया गौर करने वाली बात ये है कि ये संभव कैसे हुआ जरा सोचिए कि आज हम सभी अपने अधिकारों और अपनी असुविदाओं के बारे में हमेशा बात करते हैं लेकिन जब बात आती है संघर्श की अपना दायत्व निभाने की तो हम हमेशा बच कर निकलने की कोशिश करते हैं एक साधारन सी महिला ने समय पर समाज के प्रती अपने जिम्मेदारी को पूरा किया और उसके सिर्फ एक फोन कॉल पर पुलिस ने अपनी ड्यूटी करते हुए हुमन ट्राफिकिंग से जुड़े एक बहुत बड़े रैकेट का परदाफाश किया वहीं दूसरी तरफ ठाकर बाड़ी के आसपास रहने वालों ने अगर जरा भी साबधानी दिखाई होती पुलिस को इनफॉर्म करके अपने दायत्व को पूरा किया होता तो यह संभाबना थी कि अपराधी बहुत पहले पकड़े जाते और इतने लोगों की जान बच जाती है कॉंस्टेबल देवा अधित्य को मरोनो परांथ खुलिस मेडल दिया गया बाद बाद पर दूसरों की जान लेने वाला कैबला एक दिन भी पुलिस की मार परताश नहीं कर पाया और उसने अपने मास्टर माइंड सफेद होश सरगना जोगादा के बारे में सब कुछ पता दिया इन सभी को आईपीसी की धारा 302 के तहत हत्या के लिए धारा 363 के तहत अपहरण के लिए धारा 366-A और 372 के तहत यूमन ट्राफिकिंग के लिए उम्र कैद की सजा सुनाई गई है और ये सभी आज जेल की सलाकों के पीछे है लेकिन इतना सब कुछ होने के बावजूद भी रेश्मा ने हार कर वापिस लोटना सुविकार नहीं की आज वो दुनों देश की बुलिस और एंजियो की मदद से ऐसी लड़कियों के लिए संखर्श कर रही है जिने धोके से यूमन ट्राफिकिंग के जरीए कॉलकता में लाकर बेशवरिती के लिए मजबूर किया जाता है हम रेश्मा के इस संखर्श की शक्ती को सलाम करते हैं अब मैं आनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी अगले एपिसोड में एक और चौका देने वाले केस के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का खयार रखें और देखते रहें क्राइम पिट्रोल डाइल एक शूनी शूनी सबके को सीख हम सब को जै ऐसे और भी मज़दार वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें